Good evening friends, welcome back to my channel. दोस्तों आज के वीडियो में हम H P S S C Hamirpur board की नोटिफिकेशन के बारे में चर्चा करेंगे। पीजी एग्ज़ाम्स आपके जो एचपीयू के एग्ज़ाम्स होते हैं वो कब होंगे उसके बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ हम आपको पता ही है कि मिशन एचपीटेट और hptgt लेकर आ रहे हैं, तो आज हमारा उसका पार्ट सिक्स है, तो उसके बारे में हम जो है टॉप एमसीक्यूज़ करेंगे जो आपके एग्ज़ाम्स में आ सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल को। तो देखिए, सबसे पहले नोटिफिकेशन बात करते हैं H P S S C की। जैसे कि हमने कल बात करी थी, कुछ जो है हमीरपुर बोर्ड ने नौ सौ पोस्ट निकाली है, जिसमें आपकी शास्त्री की पोस्ट है, शास्त्री की करीब करीब साढ़े चार सौ पोस्टें हैं और आपके लैंग्वेज टीचर की पोस्टें हैं करीब करीब ढाई सौ पोस्टें हैं। ठीक है, तो ये पोस्टें जो है हमीरपुर बोर्ड जो है एलिमेंट्री एजुकेशन जो है वो भरने जा रहा है। ठीक है, और ये ऑनलाइन होंगी। भरने की प्रक्रिया कब से स्टार्ट होनी है? बाईस जून से स्टार्ट होनी है। ठीक है, और बीस जुलाई तक चलनी है। इसमें जो फीस लगेगी आपकी तीन सौ साठ रुपये जनरल कैटेगरी की लगेगी और एक सौ बीस रुपये S C S T O B C की लगेगी और महिलाओं की कोई फीस नहीं लगेगी। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। तो आपको अगर नोटिफिकेशन चाहिए आपको अगर इसकी, तो आप यहाँ पर आई बटन में क्लिक करके आप वहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने कल का एक वीडियो बनाया है, उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वो नोटिफिकेशन मिल जाएगी। अगर यहाँ पर वीडियो नहीं होता है तो आप उसको मेरे चैनल पर विजिट करके भी देख सकते हैं। ठीक है, दूसरा पीजी एग्ज़ाम्स, एचपीयू के एग्ज़ाम्स जो है वो कब होंगे? Post graduate exams, M A, M S C, M B A इस तरह के। तो अभी आपको पता ही है कि कोविड नाइन्टीन चल रहा है, तो ऐसे में एग्ज़ाम्स को कंडक्ट कराना बहुत मुश्किल हो रहा है। तो ऐसे में एचपीयू ने आश्वासन दिया है कि हम जो है अगस्त के महीने में जो है इन एग्ज़ाम्स को कंडक्ट करवा सकते हैं, लेकिन ये कंफर्म नहीं है। तो जब तक एचपीयू की कोई गाइडलाइंस नहीं आती है तब तक जो है आप लोग जो है एग्ज़ाम्स की तैयारी करते रहिए। ठीक है, जैसे ही एग्ज़ाम जो है गाइडलाइंस आएंगे एचपीयू की, वैसे ही मैं आपको अपलोड कर दूंगा अपने चैनल पर, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलते हैं दोस्तों हमारे फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट क्वेश्चन है subsidiary alliance system was started by. जो आपका सब्सिडरी अलायंस सिस्टम है वो किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? सबसे पहले सब्सिडरी अलायंस सिस्टम के बारे में जान लीजिए। सहायक संधि, सहायक संधि कब चलाई गई थी? सत्रह सौ अठानवे में चलाई गई थी। इसके तहत क्या होता था कि राजाओं की जो सारी सेना थी उनको ब्रिटिश सेना में मिला लिया जाता था। ठीक है, तो ये किसके द्वारा चलाई गई थी सब्सिडरी अलायंस सिस्टम? क्या लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय पर चलाई गई थी, क्या लॉर्ड वेलेस्ली के समय पर चलाई गई थी, क्या लॉर्ड कैनिंग के समय पर चलाई थी, क्या लॉर्ड मेयो के समय पर चलाई गई थी? तो देखिए जो सब्सिडरी अलायंस सिस्टम था वो आपका लॉर्ड वेलेस्ली ने चलाया था सत्रह सौ अट्ठानवे में। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। लॉर्ड कॉर्नवालिस के बारे में बात करते हैं, इन्होंने सबसे पहले परमानेंट सेटलमेंट चलाया था, परमानेंट सेटलमेंट चलाया था, और वो भी कब चलाया था? सत्रह सौ तिरानवे में, ठीक है। और इसको क्या बोलते हैं? स्थायी बंदोबस्त बोलते हैं, स्थायी बंदोबस्त, ठीक है। लॉर्ड कैनिंग जो थे आपके अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जो थे भारत के गवर्नर जनरल थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Treaty of Amritsar held in between, जो अमृतसर की संधि है वो किसके बीच में हुई? तो अमृतसर की संधि हुई थी आपकी अठारह सौ नौ में, तो वो किसके बीच में हुई थी? क्या राजा रणजीत सिंह एवं संसार चंद के बीच में हुई थी, क्या राजा संसार चंद एवं डेविड ऑक्टरलोनी के बीच में हुई थी, क्या राजा रणजीत सिंह एवं चार्ल्स मेटकॉफ के बीच में थी, क्या ब्रिटिश एंड पुर्तगाल के बीच में हुई थी? तो देखिए वो हुई थी आपकी राजा रणजीत सिंह एंड चार्ल्स मेटकॉफ के बीच में। कब हुई थी? अठारह सौ नौ में। तो ऑप्शन जो है सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ryotwari system started in. Ryotwari system जो है वो कब स्टार्ट हुआ? रियोत आपके बोलते हैं किसान को, और रियोतवाड़ी सिस्टम जो था वो ब्रिटिशर्स द्वारा चलाया गया था। किसके द्वारा चलाया गया था? ब्रिटिशर्स द्वारा, नेमली जो है आपके लॉर्ड हेस्टिंग जो थे उन्होंने चलाया था, जिनका कार्यकाल था अठारह सौ तेरह से अठारह सौ बीस के बीच में, ठीक है। तो रियोतवाड़ी सिस्टम जो था उसके तहत दो तरह के लैंड थे, ड्राई और इरिगेटेड, जो सिंचाई वाले लैंड होते हैं इरिगेटेड। तो अगर किसी का इरिगेटेड लैंड होता था तो उससे साठ परसेंट जो है क्रॉप जो है सरकार को देना होता था, और किसी का ड्राई लैंड होता था तो उसको पचास परसेंट जो है क्रॉप जो है वो सरकार को देना होता था। तो ये कब हुआ था रियोतवाड़ी सिस्टम स्टार्ट? क्या अठारह सौ तेरह में, क्या अठारह सौ बीस में, क्या अठारह सौ तीस में, क्या अठारह सौ पच्चीस में? तो ये हुआ था आपका अठारह सौ बीस में। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who banned the sati pratha. सती प्रथा पर किसके द्वारा बैन लगाया गया था? तो सबसे पहले सती प्रथा जान लीजिए क्या होता था कि पति जब मर जाता था तो सत, उसकी पत्नी को पति के साथ ही जिंदा जला दिया जाता था, ठीक है। तो वो सती प्रथा थी, तो उस पर बैन लगाया था अठारह सौ उनतीस पर। और कौन इसके खिलाफ खड़ा था? राजा राम मोहन रॉय। इनके कहने पर एक गवर्नर जनरल थे, उन्होंने इस प्रथा पर बैन लगा था। कौन थे वो गवर्नर जनरल? क्या लॉर्ड विलियम बेंटिक थे, क्या लॉर्ड कैनिंग थे, क्या लॉर्ड डलहौजी थे, क्या लॉर्ड वेलेस्ली थे? तो वो थे आपके लॉर्ड विलियम बेंटिक। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। सती प्रथा पर बैन लगाने वाले गवर्नर जनरल थे लॉर्ड विलियम बेंटिक। किसके कहने पर लगाई थी इन्होंने? राजा राम मोहन रॉय के कहने पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which ministry launch the Gati portal. Gati portal किस मिनिस्ट्री द्वारा लॉन्च किया गया? तो सबसे पहले जान लीजिए कि गति पोर्टल है क्या। गति पोर्टल जो है वो एक तरह से National Highway Authority of India के प्रोजेक्ट्स के ऊपर नज़र रखने के लिए एक पोर्टल तैयार किया गया है। तो ये किस द्वारा तैयार किया गया है? क्या यूनियन रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री द्वारा तैयार किया गया है, क्या ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्ट्री द्वारा तैयार किया गया है, क्या हेल्थ मिनिस्ट्री द्वारा तैयार किया गया है, क्या आपका टेक्सटाइल मिनिस्ट्री द्वारा तैयार तैयार किया गया है? तो देखिए गति पोर्टल जो है वो आपका यूनियन रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री द्वारा तैयार किया गया है। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। National Highway Authority of India की निगरानी रखने के लिए तैयार किया गया है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state topped in state energy efficiency index two thousand nineteen? जो आपका स्टेट है जिन्होंने एनर्जी एफिशिएंसी इंडेक्स में दो हज़ार उन्नीस में टॉप किया है वो कौन सा है? क्या हरियाणा है, क्या कर्नाटका है, क्या केरला है, क्या महाराष्ट्र है? तो देखिए सबसे ज़्यादा state energy efficiency index दो हज़ार उन्नीस में टॉप किया है आपका हरियाणा ने, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। सेकंड है आपका कर्नाटका और थर्ड है आपका केरला। तो state energy efficiency index दो हज़ार उन्नीस में हरियाणा ने टॉप किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the winner of Australian Open two thousand nineteen two thousand twenty women's single title? सबसे पहले जान लीजिए कि ऑस्ट्रेलियन ओपन है क्या, किस चीज़ का टूर्नामेंट। तो देखिए ऑस्ट्रेलियन है ओपन जो है आपका वो लॉन टेनिस का टूर्नामेंट है। First grand slam, first grand slam, ठीक है। मैंने आपको बताया कि चार ग्रैंड स्लैम होते हैं लॉन टेनिस के। फर्स्ट होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, सेकंड होता है फ्रेंच ओपन, थर्ड होता है विंबलडन ओपन और फोर्थ होता है आपका अमेरिकन ओपन। तो दो हज़ार बीस का जो ऑस्ट्रेलियन ओपन है महिला का खिताब वो आपका सोफिया कैनिन ने जीता है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the rank of India in steel production? Steel production में भारत का रैंक क्या है? क्या पहला है, क्या दूसरा है, क्या तीसरा है, क्या चौथा है? तो देखिए भारत का जो रैंक है स्टील प्रोडक्शन में वो आपका है दूसरा, ठीक है। तो जो फर्स्ट पे है वो है आपका चाइना, चाइना। और भारत ने किसको रिप्लेस किया है? जापान को। जापान अब जो है वो थर्ड पे चला गया है। तो सेकंड जो है रैंक इंडिया का स्टील प्रोडक्शन में है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is the headquarter of Shanghai Cooperation Organisation? Shanghai Cooperation Organisation यानी कि एस सी ओ का हेडक्वार्टर कहाँ है? क्या शंघाई में है, क्या बीजिंग में है, क्या वुहान में है, क्या टोक्यो में है? तो वो है आपका बीजिंग में। यहाँ पर बच्चे क्या गलती करते हैं कि शंघाई देखकर शंघाई पर टिक कर देते हैं, लेकिन शंघाई जो है हेडक्वार्टर नहीं है शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का, क्या है? बीजिंग है। मैंने आपको कल क्वेश्चन दिया था कि इन्होंने एट वंडर्स में स्टैचू ऑफ यूनिटी को शुमार किया है, ठीक है, तो वो आठवां वंडर घोषित किया गया है इनके द्वारा। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the old name of Sri Lanka? Sri Lanka का ओल्ड नेम क्या है? क्या निपोन है, क्या सिलोन है, क्या लंका है, क्या जयवर्धनेपुरा है? तो देखिए श्रीलंका का जो ओल्ड नेम है वो आपका सिलोन है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। तो ये हमारे आज के क्वेश्चंस थे। तो अगर आपको मेरे क्वेश्चंस अच्छे लगे हों तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो को, शेयर कीजिएगा वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को, और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि मेरी हर एक नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके। जय हिंद, जय भारत।